So hey guys, welcome back to my channel survey civil में आप लोगों का स्वागत है। आज काफी तगड़ा नॉलेज शेयर करेंगे आप लोगों के साथ। जैसे कि आप लोगों को एक बिल्डिंग मान के चलो रेफरेंस के दौरान दिया है और बोला गया है जो ये बिल्डिंग का रेफरेंस में आपको टीबीएम बनाकर साइट में काम करना है या प्रोजेक्ट खड़ा करना है। मैं ऑनलाइन जो क्लासेस प्रोवाइड करते हैं उसमें से ही एक बंदे का ये डाउट था जो कि हमको सवाल किया था, मैं उसको थ्योरी के दौरान उसको समझाया था। तो मैं सोचा क्यों ना आप लोगों को भी ये नॉलेज में प्रोवाइड कर दूं, जो कि आने वाला टाइम पर अगर ऐसा सिचुएशन आप लोगों के पास आ जाए तो आप लोग कैसे उसको हैंडल करेंगे। अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कोई भी रेफरेंस आपको दे चुका है और वही रेफरेंस को लेकर आगे आपको कैसे टीबीएम जनरेट करना है और आपको साइड में कैसे वर्किंग करना है। तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप समझेंगे, थ्योरी का बेसिस में आज जानेंगे जो हम लोग एसओ लाइन के दौरान कैसे हम लोग जीरो जीरो तरीके से टीबीएम जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारा ऑप्शन रहता है, लेकिन जब हम लोग रेफरेंस को लेंगे तब हम सोखिया लाइन को यूज़ कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से, जिसको हम लोग एसओ लाइन भी बोलते हैं। तो हम आप लोगों को बारीकी से बताएंगे। चैनल पर पहली बार आया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियो मेरे चैनल पर मिलता रहता है हर वीक। मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को बेहतर से बेहतर नॉलेज प्रोवाइड करने के लिए। गाइस, अगर मेरे से टोटल स्टेशन के ऑटोकैड सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन में दिया हुआ नंबर पर जरूर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इन्हें पेड है, आप लोग सोच समझ के एस एम एस करना, मैं बारीकी से बता देंगे आप लोगों को क्या क्या बेनिफिट मिलेगा। तो वीडियो को आगे बढ़ते जो आप लोगों को रेफरेंस के दौरान आप लोग कैसे काम कर सकते हैं विदाउट टीबीएम, और टीबीएम जनरेट करने के बाद आप लोग टोटली प्रोजेक्ट को कैसे हैंडल कर सकते हैं। तो I hope video अच्छा लगेगा। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ते हैं।
मान के चलो एक बिल्डिंग है तुम्हारे पास, ठीक है, और बिल्डिंग का ग्रिड है, कॉलम एक दो तीन चार पाँच कॉलम है, और इधर एक दो तीन, मतलब इधर वन टू थ्री ग्रिड, इधर A B C D E E तक है। ओके, अभी तुमको क्या है, ग्रिड टू ग्रिड हमारा छः मीटर छः मीटर छः मीटर छः मीटर चौबीस मीटर टोटल हो रहा है। और मान के चलो तुम बिल्डिंग का कोने में पकड़े हो पिजम, तुम्हारे पास कोऑर्डिनेट नहीं है, कोऑर्डिनेट बनाना है तुमको, तो टोटल स्टेशन तुम इधर सेटअप कर लिया, इस साइड टोटल स्टेशन को लगा दिया। टोटल स्टेशन लगाने के बाद टिल कर लिया, टिल करने के बाद ए वाला पॉइंट में आया पिजम लेकर, और टोटल स्टेशन में जाना पड़ेगा तुमको सोखिया लाइन, ठीक है, सोखिया लाइन में गया, और सोखिया लाइन में जाने के बाद उधर मेज़र बोल के एक ऑप्शन रहता है, और सिलेक्ट पॉइंट, पॉइंट उधर आप डाल भी सकते हैं, नहीं तो मेज़र का वो ऑप्शन रहता है। तो पिजम जब इधर पकड़ेगा तो तुमको क्या करना पड़ेगा, टोटल स्टेशन से मेज़र करना पड़ेगा ये वाला पॉइंट में, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट मेज़र हो गया, then तुम ओके करना नेक्स्ट। उसके बाद सेकंड पॉइंट तुमको मेज़र करना है, ये वाला, ये वाला पॉइंट को मेज़र करना है, ये वन और ये टू, ठीक है। तो वन टू मेज़र कर लिया। मेज़र करने के बाद क्या बताएगा तुमको, डिस्टेंस यहाँ से यहाँ, तो चौबीस मीटर नहीं भी बता सकते, क्योंकि मान के चलो वॉल में तुम पकड़े हो तो सेंटर टू सेंटर तुम्हारा चौबीस मीटर है, लेकिन आउटर वॉल मान के चलो दो सौ तीस दो सौ तीस जुड़ जाएगा, चार सौ साठ एम एम जोड़ेगा तो तुमको ज़्यादा दिखाएगा डिस्टेंस जो है, चौबीस मीटर नहीं दिखाएगा, चार सौ साठ दिखाएगा। ओके, तो अभी क्या करना है, अभी तुम्हारा डिस्टेंस पर टोटल स्टेशन सेटअप हो चुका है। उसके बाद डिस्टेंस के बाद तुमको बोलेगा कि आपको पॉइंट लगाना है क्या लाइन लगाना है। पहले लाइन ऑप्शन सिलेक्ट करना, ठीक है। और लाइन ऑप्शन जब सिलेक्ट करोगे तब क्या करना है, ये वाला दिखाएगा जो ऑफसेट, ऑफसेट आपको क्या रखना है, ऑफसेट जीरो जीरो रहेगा जो पहले शो करेगा, ठीक है। उसके बाद तुमको बोलेगा मेज़र करो, मेज़र करने के बाद येस करोगे जब, तब को तुमको लाइन दिखाएगा, ऑफसेट दिखाएगा। तो अभी क्या करना है, अभी तुम्हारा रेफरेंस में, बिल्डिंग का रेफरेंस में पॉइंट सेटअप हो चुका है टोटल स्टेशन में, ठीक है। ये पकड़ लिया जो ये इसका रेफरेंस में होगा। अभी तुमको लाइन में आकर अभी मेज़र करना है, दो टी बी एम बना लेना है। अभी मैं इसको बना लिया, अभी मेरे को यहाँ से कुछ मेजरमेंट नहीं लिया हूँ मैं, मैं ऐसे बनाया, ठीक है। हम कुछ डायमेंशन नहीं लिया, हम जैसे ऐसे ही पॉइंट को बनाया हूँ, ठीक है। तो अभी इधर भी एक बनाया हूँ, जैसे हमारा परमानेंट फिक्स टी बी एम मिल जाए तो उसके लिए बनाया हूँ मैं, तो पॉइंट का नाम दिया हूँ पॉइंट ए पॉइंट बी, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, अभी डायरेक्ट हम लाइन में जाकर हम क्या करेंगे ना, इधर शॉर्ट लेंगे। इधर जब हम शॉर्ट करेंगे पिजोम को टोटल स्टेशन से, तब हमको शो करेगा लाइन और ऑफसेट। जब तुम मेज़र करोगे, ठीक है, तब क्या करोगे ना, तुमको शॉर्ट में तुमको दिखाएगा जो लाइन तुम्हारा मान के चलो दस मीटर और ऑफसेट में तुमको बताएगा मान के चलो तीस मीटर समथिंग ऑफसेट। ये क्या बोल रहा है ना, ये जो रेफरेंस तुम लिए हो यहाँ से दस मीटर आगे गया और जाने के बाद ये तीस मीटर फिर यहाँ से इधर आया। ये इसका मतलब यही है, दस मीटर आगे गया इधर, वहाँ से फिर तीस मीटर इधर आया, ठीक है। जाकर ये पॉइंट उधर मेज़र कर रहे हो, ये बता रहे हैं तुमको। तो अभी क्या करना है, अभी तुमको इसका डिस्टेंस जो दिखा रहा है उसको नोट कर ला। नोट करने के बाद दूसरा पॉइंट में फिर पिजम पकड़ना है। पिजम पकड़ने के बाद फिर से डिस्टेंस तुमको नोट करना है, लाइन और ऑफसेट। तो मान के चलो ये बताएगा तुमको जी यहाँ से लाइन में तुमको एल में तुमको पचास मीटर और ऑफसेट में तुमको इकतीस मीटर, ओके। सो ऐसा कुछ बताएगा। और बताने के बाद तुमको इसको नोट डाउन करना है। नोट डाउन करने के बाद तुम फिर से एस्केप करके पॉइंट में आना, फिर से एस्केप करना, एस्केप करने के बाद फिर पॉइंट ऑप्शन में आना। पॉइंट ऑप्शन में आने के बाद तुमको क्या करना पड़ेगा ना, specify line and specify object. देखो specify line and specify offset duration आपका जो रहेगा उसके बाद वो बताएगा तुम्हारा कोऑर्डिनेट, ठीक है। स्पेसिफाई हमारा लाइन है पचास मीटर और स्पेसिफाई ऑफसेट है जो इकतीस मीटर। जब पॉइंट के अंदर तुम डालोगे तो ये वाला कोऑर्डिनेट तुम्हारे पास टोटल स्टेशन शो करेगा, ये जो कोऑर्डिनेट है, ठीक है। इसको टोटल स्टेशन तुम्हारे पास शो करेगा तो उसको नोट डाउन कर लेना है स्ट्रिंग।
और नॉर्थिंग को। ओके, जब नोट डाउन कर लोगे ये तुम्हारा फाइनल स्टिंग नॉर्थिंग हो गया। इसका भी लेंथ टेन मीटर और ऑफसेट तीस मीटर देकर तुमको एक बनाना है कोऑर्डिनेट। ओके, स्टिंग नॉर्थिंग जब बन जाएगा तुम्हारा कोऑर्डिनेट फाइनल हो चुका है। ओके, ये भी तुम्हारा कोऑर्डिनेट फाइनल हो चुका है। अभी तुमको क्या करना है ना, सब भूल जाना है, रिसेक्शन करना है, पॉइंटिंग करना है, लगाना है। उसके बाद कोऑर्डिनेट तुम्हारा सेटअप हो चुका है। अभी तुम कितना दूरी में, कितना डिस्टेंस में क्या लेना चाहते हो उसके हिसाब से बना लेना। आखिरकार तुमको बिल्डिंग का भी कोऑर्डिनेट चाहिए तो बिल्डिंग का भी कोऑर्डिनेट तुम निकाल सकते हो। यहाँ से तुम आउटर का इधर पिजम पकड़ोगे तो आउटर का कोऑर्डिनेट दे देगा यहाँ का, तो इधर एक पॉइंट पकड़ा, इसका पीछे मान के चलो एक सीधा पॉइंट पकड़ लिया और इसका सीधा पॉइंट पकड़ लिया। उसके बाद तुमको इधर पाँच मीटर आना है लाइन ऑफसेट, तुम जितना ऊपर चाहो बिल्डिंग को लेके जा सकते हो एक ही पॉइंट का मामले में। अभी ग्राउंड में तुम देख लिया जो ये वाला लाइन, ये वाला लाइन, ये मान के चलो कॉलम का सेंटर, सेंटर तुम दे रहे हो, तो सेंटर जब आ गया तब तुमको क्या करना पड़ेगा ना, यहाँ से माफ़ी करके पाँच मीटर देखना पड़ेगा कहाँ आ रहे हैं, इधर देखना पड़ेगा पाँच मीटर कहाँ आ रहे हैं। मान के चलो ये तुम्हारा रेफरेंस में भी पाँच में पाँच एम एम हटके है, तो पाँच एम एम ऊपर जाके भी वो पाँच एम एम हटके ही रहेगा, वही तुमको मेजरमेंट करना है। तो आखिरकार जो तुम्हारा रहेगा वो अंत तक वही जाएगा, ठीक है, समझ गया।
सो गाइस, आज का वीडियो इतना ही था। रेफरेंस अगर आपको देगा, जो ये रेफरेंस से काम करना है आपको कैसे कर सकते हैं आप, मैं आप लोगों को बाकायदे से समझा दिया हूँ। अगर आप लोगों को कुछ दिक्कत हुआ तो कमेंट कर सकते हैं। फेसबुक पेज एक नया ओपन किया हूँ, उसमें जाके सपोर्ट कर लेना, इंस्टाग्राम में ज्वाइन हो लेना, जो जो सोशल मीडिया का आईडी है प्रॉपरली जाके ज्वाइन हो जाना, चैनल अबाउट में है। सो गाइस, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो लेकर, तब तक आप लोग स्वस्थ रहे, अच्छे रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।